नमस्कार सभी को, मैं नील बेनीवाल Ours Education के इस प्लेटफॉर्म पे आपका स्वागत करता हूं। एचएसएससी का चौदह दो हज़ार उन्नीस कैटेगरी नंबर छब्बीस और पेपर था किसका, प्लम्बर का ये पेपर था जो कि एचएसएससी ने लिया था और ये पेपर हमारे साथ कल ही शेयर किया है आबिद हुसैन भाई ने, तो उनका बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए अभी जो है इन सभी पेपर की ऑफिशियल आंसर की जो है वो आ चुकी है, तो आज का पेपर हम कंप्लीट इसका सोल्यूशन करेंगे बिल्कुल आपकी जो ऑफिशियल आंसर की आई है उसके अकॉर्डिंग। स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहला यहाँ पे क्वेश्चन रहेगा कि वर्ष चौदह सौ तिरपन में कंस्टिनोपल जो आपका शहर जो है डैश ने कब्जा कर लिया, तो किसने, ये आपके ओटोमन टर्क जो ओटोमन टर्क्स जो है आपका ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। और इसका शासक था कौन सा, मेहमद सेकंड। तो मेहमद सेकंड जो है इसने जो कि ओटोमन टर्क का आपका ये एक शासक था, उसने किस पे आपका इस शहर पे कब्जा कर लिया था चौदह सौ तिरपन में। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका वो राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट देखिए मेटलॉइड अमंग the following, आपको ये बताना है कि निम्न में से कौन सी उपधातु है, तो कौन सी हो जाएगी यहाँ पे। देखिए उपधातु कुछ एक उपधातु है जो आपको ध्यान रखनी है, जैसे एक आपकी जर्मेनियम है, जर्मेनियम, इसके अलावा एक आपकी अर्सेनिक है, जर्मेनियम अर्सेनिक है, इसके अलावा एंटीमोनी है, एंटीमनी, और इसके अलावा आपकी बोरोन सिलिकॉन, ये कुछ एक जो आपकी उपधातु है। तो यहाँ पे उसके अकॉर्डिंग कौन सा टेल्यूरियम बनेगा, जो कि आपका ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। तो टेल्यूरियम, जर्मेनियम, जर्मेनियम, आर्सेनिक, ये सारी की सारी आपकी उपधातु है, मेटलॉइड है, राइट आंसर बनेगा कौन सा, ऑप्शन नंबर ए इसका। इसके बाद नेक्स्ट सब्जेक्ट एलिमेंट्री क्वेश्चन है, तीसरे का बनेगा ऑप्शन नंबर बी। चौथा देखिए हरियाणा का प्रसिद्ध खिलाड़ी जो है ओम प्रकाश करहाना, इनका डैश से जुड़ा हुआ किस खेल से संबंधित है, तो इनका पहली बात तो ये कहाँ से है, तो गुरुग्राम से इनका संबंध है, गुरुग्राम से, ये पहले भी क्वेश्चन आ चुका है गुरुग्राम से। और इनका किस खेल से संबंधित है, तो ये शॉटपुट से संबंधित है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। इसके बाद नेक्स्ट जो यहाँ पे क्वेश्चन रहेगा पांचवे का बनेगा यहाँ पे ए। उसके बाद छठा देखिए कौन सा देश जो है वो इकतीस अक्टूबर से बारह नवंबर दो हज़ार इक्कीस तक ग्लासगो के पार्टियों में छब्बीसवें संयुक्त राष्ट्र जलवायु जो परिवर्तन सम्मेलन जो है सी ओ पी यानी कोप छब्बीस की यहाँ पे बात की जा रही है, कोप छब्बीस की मेजबानी कौन करेगा, तो कौन यहाँ पे राइट आंसर बनेगा, option number C United Kingdom जो इसका राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट एक शांत एक नाव जो है शांत जल में तेरह किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल सकती है। यदि धारा की गति चार किलोमीटर प्रति घंटा है तो धारा की दिशा में आपका अड़सठ किलोमीटर जाने में कितना समय लगेगा। तो देखिए इसमें कैसे करेंगे, शांत जल है यानी पानी अगर खड़ा हुआ है तो उसमें कितना है, तो तेरह किलोमीटर प्रति घंटा की उसकी चाल है, और अगर पानी यहाँ पे बहाव हो रहा है इसका तो पानी का कितना है, तो चार किलोमीटर प्रति घंटा आपकी पानी का बहाव रहेगा। अब देखिए यहाँ पे क्या रहेगा कि इसने कहा कि धारा के साथ में जाएगा, अगर धारा इसी साइड जा रही है, इसी साइड नाव जा रही है, तो उस वो अड़सठ किलोमीटर कितनी देर में कवर करेगा, तो अड़सठ के साथ अगर वो धारा के साथ जा रहा है तो दोनों की जो है आपकी स्पीड वो ऐड हो जाएगी, तो तेरह प्लस चार कितना सत्रह, तो सत्रह चौके अड़सठ जो है आपका कौन सा ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। अगर यहाँ पे ये बोल देता कि धारा की विपरीत दिशा में, तब हम क्या करते, तब हम सिक्सटी फोर सिक्सटी एट डिवाइड में तेरह माइनस चार करके इसको सिक्सटी एट डिवाइड बाई में नौ कर देते, तो वो हमारा धारा के विपरीत साइड आ जाती है। इसके बाद नेक्स्ट कंप्यूटर का क्वेश्चन दिया गया है, आपको दिया गया कि the dash contain a program that run when you first start the computer. तो ये पहले भी हमने डिस्कस किया था कौन सा इसका बूट सेक्टर बनेगा, क्योंकि जब हम स्टार्ट करते हैं कंप्यूटर को तो सबसे पहले क्या होता है, बूटअप होता है, बूटअप होता है कंप्यूटर, उसके बाद आपका कौन सा, इसी के अकॉर्डिंग कौन सा बूट सेक्टर जो है इसका राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी। इसके बाद नेक्स्ट, हरियाणा के हिसार जिला जो है किसके द्वारा स्थापित है, तो किसके, Firoz Shah Tughlaq, option number A इसका राइट आंसर रहेगा। कब, तेरह सौ चौवन ईस्वी में हिसार फिरोजा के नाम से। ये तो बिल्कुल नॉर्मल सी बात है, कई बार डिस्कस कर ही चुके हैं। बाबा फरीद, फरीदाबाद की स्थापना किसके द्वारा की गई, बाबा फरीद के द्वारा, ये भी हमें ध्यान रहेगा। इसके अलावा यहाँ पे जो हुमायूं दिया हुआ है, देखिए किसका बेटा था, तो ये बाबर का बेटा था। और 1530 में जब बाबर की मृत्यु हो जाती है उसके बाद ये राजा बनता है। और 1556 में जो है इसकी 1 जनवरी 1556 को इसकी दीन पनाह के पुस्तकालय से गिरकर इसकी मृत्यु हो जाती है। और इसी 1556 के बाद क्या है, हेमू जो है वो आपका दिल्ली पर गद्दी, दिल्ली की गद्दी पर बैठ जाता है, क्योंकि यहाँ पे हुमायूं जो है इसकी मृत्यु हो जाती है। इसके बाद पंद्रह सौ छप्पन का युद्ध होता है, आपने सुना ही होगा, जो कि पानीपत का दूसरा युद्ध था। तो आपको ध्यान रखना है हुमायूं का शासनकाल कौन सा, पंद्रह सौ तीस से लेकर पंद्रह सौ छप्पन तक रहेगा। इसके अलावा आगे कौन सा है, शाहजहां। शाहजहां जो दिया गया किसका, ये जहांगीर का बेटा था और इसका कौन सा सोलह सौ सत्ताईस से लेकर सोलह सौ सत्तावन तक जो है इसका शासनकाल रहा था शाहजहां का। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे जो दिया गया क्वेश्चन आपके सामने दसवां, इसमें आपका कौन सा सब्जेक्ट एलिमेंट्री है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड बनेगा। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, the maximum speed of a particle executing simple harmonic motion is 10 metre per second आपका पर सेकंड एंड मैक्सिमम एक्सेलरेशन इकतीस पॉइंट चार है और द पीरियोडिक टाइम आपका क्या देगा, तो चार सॉरी दो सेकंड इसका ऑप्शन नंबर ए जो है वो राइट आंसर रहेगा ग्यारहवें क्वेश्चन का। इसके बाद नेक्स्ट, राजपूत जो है राजा नीम ने हरियाणा के इस शहर के नाम पर अपनी पत्नी का नाम रखा, तो किसके नाम पर, पत्नी कौन सी थी, तो आपकी राजा नीम जो है, ये क्वेश्चन दो तीन बार अलग अलग तरह से पूछा गया। एक में ये पूछा गया था जो भानी जो है, पत्नी का नाम क्या था, भानी, इसी के नाम पर जो है किसका भिवानी नाम रखा गया था। पहले भानी था, उसके बाद भ्यानी आ गया और उसके बाद भ्यानी से कौन सा भिवानी आ गया। अभी भी जो है कुछ लोग भ्यानी बोलते हैं इसको, और कौन सा इसके अकॉर्डिंग इसका नाम में परिवर्तन हो गया, भिवानी बन गया। और अलग से क्वेश्चन जो पूछा गया था उसमें आपका यहाँ पे राजा का नाम पूछा गया था और ऑप्शन की आपका भिवानी का जो है आपका किसकी पत्नी के नाम पर नाम रखा गया, वहां पे नीम भी था, वहां पे भीम भी था, इस तरह से ऑप्शन दिए हुए थे। कौन सा राजा नीम रहेगा, ऑप्शन नंबर यहाँ पे बनेगा ऑप्शन नंबर सेकंड। इसके बाद नेक्स्ट आपका सब्जेक्ट एलिमेंट्री है, तेरहवें का बनेगा एक ए आंसर। इसके बाद नेक्स्ट भी आपका जो है चौदहवें का भी बस आप ध्यान रखें कौन सा सेकंड बनेगा। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, आपको ये बताना है नीचे दिए गए शब्दों के उचित निरूपण आपको चुनना है कि एलबीडब्ल्यू, उसके बाद डीएलएस, उसके बाद यॉर्कर, ये आपके किस खेल से जुड़े हुए हैं, तो कौन से हो जाएंगे, क्रिकेट हो जाएंगे। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे राइट आंसर है। और इसके साथ ही आपको उनके प्लेयर भी ध्यान रखने कौन कौन से। यहाँ पे देखिए आपके क्रिकेट में कितने प्लेयर होते हैं, ग्यारह प्लेयर होते हैं। इसके अलावा हॉकी में कितने, इसमें भी ग्यारह है। फुटबॉल में कितने, इसमें भी ग्यारह प्लेयर होते हैं, यहाँ पे बास्केटबॉल दिए हुए इसमें कितने पाँच प्लेयर होते हैं, तो ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ से प्लेयर से भी आपका कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट देखिए जो आपका निम्न में से कौन सा त्योहार जो है हरियाणा के चरी नृत्य से संबंधित है, चरी या हम इसको छड़ी नृत्य भी बोल सकते हैं, तो इससे कौन सा आपका गुगा नवमी, ऑप्शन नंबर सेकंड जो है उसका राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट बाकी हरियाणा की जो है एक क्लास अपलोड की थी आज सुबह, तो उसको जरूर देखिए, वहां पे हमने काफी सारे क्वेश्चन कवर किए हैं, आपके बहुत सारे डाउट वाले जो क्वेश्चन वो सारे उसमें कवर किए गए हैं। जैसे आपका पश्चिमी, आपका यहाँ पे लिख देखिए पश्चिमी कृषि जलवायु केंद्र जो है, कृषि जलवायु का आपका केंद्र कौन सा हो जाएगा, ये भी हमने डिस्कस किया। पश्चिमी और पूर्वी, इसमें काफी ज्यादा डाउट थे और कुछ एक और डाउट वाले क्वेश्चन वो सारे के सारे उसमें कवर किए गए हैं, तो वो क्लास आप जाकर जरूर देखें, उसमें आपको जो है मैक्सिमम जो नए क्वेश्चन पूछे गए वो सारे उसमें कवर किए गए हैं। नेक्स्ट आपका जो सत्रहवां क्वेश्चन दिया गया इसका बनेगा उपरोक्त सभी। इसके बाद अठारहवां देखिए, चंडीगढ़ की जो नींव है, फाउंडेशन स्टोन जो है ये कब रखा गया, तो कब उन्नीस सौ बावन में, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। तो कौन सा ऑप्शन नंबर बी बनेगा। इसके अलावा उन्नीस सौ छियासठ में जो है उसको एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को यूनियन टेरिटरी जो है वो बना दिया था चंडीगढ़ को, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा जो इसका आर्किटेक्चर कौन है, तो ली कार्बुजियर, ली कार्बुजियर जो इसका आर्किटेक्चर रहेगा, जो कि कहाँ का, फ्रांस का निवासी था, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे जो दिया गया उन्नीसवां क्वेश्चन इसका बनेगा कि F P S foot pound second जो है आपका, इसमें आपके एक फीट जो है कितने इंच के बराबर होता है, तो कौन सा बनेगा, इसका बनेगा एक फीट जो है कि इसके बारह इंच के बराबर है, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट आपका जो रहेगा सब्जेक्ट एलिमेंट्री है, बी इसका बनेगा ए ऑप्शन। इसके बाद इक्कीसवां देखिए कंप्यूटर का क्वेश्चन है कि a dash is a software that let you view web page graphics and the online content. ये देखिए ये वाला क्वेश्चन दो तीन बार रिपीट हो चुका है और इसका हमने पहले भी आंसर किया था। पीछे की जो आपकी ऑफिशियल आंसर की के अकॉर्डिंग उसमें क्या आया था, इसका ब्राउजर आया था, ऑप्शन नंबर डी जो इसका राइट आंसर रहेगा। कौन सा, जैसे कि हमारे क्रोम होते हैं, मोजिला फायरफॉक्स, ये जो आपके जो ब्राउजर जो होते हैं इनमें हम वेब पेज देखते हैं या ग्राफिक्स या ऑनलाइन जो है कंटेंट देखते हैं, तो कौन सा ब्राउजर इसका ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट वर्तमान में जो है हरियाणा में कुल कितने शहर है, ये भी क्वेश्चन दो तीन बार पूछ लिया गया, कौन सा ऑप्शन नंबर ए जो इसका राइट आंसर रहेगा वन फिफ्टी फोर। इसके बाद नेक्स्ट आपके सामने जो क्वेश्चन रहेगा यहाँ पे, अब पीवीसी आपका जो ये दिया हुआ है तो किसके लिए स्टैंड करता है, पीवीसी की यहाँ पे फुल फॉर्म पूछी गई है, तो वो क्या बनेगी यहाँ पे polyvinyl chloride, option number C जो है इसका वो राइट आंसर रहेगा पॉलीविनाइल क्लोराइड। इसके बाद नेक्स्ट आपका 24 का बनेगा ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे। 25 देखिए निम्न में से कौन सा जो है हरियाणा के कौन सा जिला जो है तांबे के लिए धनी है, तो तांबे के लिए कौन सा हो जाएगा महेंद्रगढ़, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। इसके अलावा आपका कहाँ पे महेंद्रगढ़ के साथ साथ ये नारनौल में भी पाया जाता है, कहाँ पे नारनौल में। अब देखिए यहाँ पे आपके कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे, एक तो आपका एस बेस्टस, एस एस बेस्टस का आपका क्वेश्चन पूछा गया था कि ये कहाँ पे, तो ये भी आपका महेंद्रगढ़ में। एक आपका संगमरमर का क्वेश्चन पूछा गया था ये कहाँ पे है, तो ये भी आपका महेंद्रगढ़ में। ये क्वेश्चन जो आपका दो तीन बार पूछा गया है। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपके सामने जो 26 रहेगा इसमें ये पूछा कि इससे अलग कौन सा हो जाएगा, तो कौन सा होगा कि यहाँ पे देखिए विषय सूची आपका इंडेक्स दिया हुआ है, उसके बाद शब्दकोश अध्याय, तो कौन सा, ये सारे के सारे किसमें बुक में होते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा, बुक इनसे अलग रहेगी। इसके बाद नेक्स्ट 27 आपको दिया गया कि एक कार्बनिक यौगिक में उपस्थित नाइट्रोजन, सल्फर और हेलोजन जो है इसका पता डैश के द्वारा लगाया जाता है। The Nitrogen sulphur halogen present in an organic compound are detected by, तो किसके द्वारा होती हैं? तो ये ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे बनेगा इसका ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सिल्वर मिरर टेस्ट जो रहेगा इसका राइट आंसर 27 का, सॉरी इसका कौन सा होगा, देखिए यहाँ पे एक सेकेंड, इसका कौन सा बनेगा 27 जो दिया गया नाइट्रोजन सल्फर हेलोजन जो है आपके प्रेजेंट होते हैं ऑर्गेनिक कंपाउंड में, किसके द्वारा, ये आपके लेसाइने का परीक्षण के द्वारा। आपका ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर है, लेसाइने टेस्ट जो है इसका राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट आपका जो दिया गया चंडीगढ़ शहर की सकल संकल्पना चार मुख्य कार्यों, एक तो रहना, कार्य करना, निकाय की देखभाल और चौथा किस पर आधारित है। देखिए चंडीगढ़ का जो है अलग से अलग से इस बार क्या काफी नए क्वेश्चन पूछे गए हैं जो कि आपको किसी भी बुक में नहीं मिलेंगे। तो इन सभी के जितने भी नए क्वेश्चन पूछे गए उन सभी के स्क्रीनशॉट मैंने शेयर किए हैं टेलीग्राम चैनल पे, आप जाकर वहां से जो है ये सारे के सारे क्वेश्चन कवर कर सकते हैं। बाकी haryana gk की जो अलग से क्लास हुई है उसमें भी हमने ये क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। यहाँ पे कौन सा बनेगा, एक तो आपका सप्री जो आपका स्पिरिट एंड सर्कुलेशन बनेगा, ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर कि आपका चंडीगढ़ शहर जो इसकी आपकी कौन सी, यहाँ पे देखिए फोर मेजर फंक्शन है कौन से, living, working, care of the body and spirit spirit and circulation, option number बीस का राइट आंसर है। इसके बाद नेक्स्ट 29 जो दिया गया है, 29 का यहाँ पे कौन सा बनेगा, इसका ए बनेगा। इसके बाद 30 जो दिया गया है नेक्स्ट 30 का यहाँ पे कौन सा, तो 30 का भी ए है। 31 जो दिया गया है कि आपको अफगान योद्धा जो अहमद शाह अब्दाली और सदाशिव राव भाऊ के बीच में कौन सा युद्ध लड़ा गया, तो कौन सा, पानीपत का तीसरा युद्ध, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। 14 जनवरी 1761 को ये युद्ध लड़ा गया था, मराठे हार गए थे। 14 जनवरी को मराठों का शौर्य दिवस मनाया जाता है। इसके अलावा पहला आपको पता है, बाकी पता तो है ये क्वेश्चन काफी आसान से काफी बार भी आ चुके हैं, बस आपको ध्यान रखना है। इसके बाद नेक्स्ट 32 जो दिया गया है यहाँ पे, इसमें पूछा है एक एथलीट जो है आपका 24 सेकंड में 20 मीटर दौड़ता है तो उसकी गति क्या है, तो उसकी गति किसमें पूछी गई, यहाँ पे किलोमीटर प्रति घंटा में पूछी गई, आप ऑप्शन में देख सकते हैं। तो इसी के अकॉर्डिंग हमें क्या करना पड़ेगा, इस सभी को किलोमीटर पर और में इसको चेंज करना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, 200 बटा में आपका 24 आ जाएगा, ये किस में आ गया, मीटर पर सेकंड में आ गया। अब आपने पहले भी अगर हमने मैथ की क्लास अगर आपने देखी है तो उसमें हमने इस तरह का क्वेश्चन किया था और उसमें यह बताया था कि अगर आपका मीटर पर सेकंड से हमें किलोमीटर में चेंज, किलोमीटर पर आवर में जाना पड़े तो हम क्या करते हैं, अठारह बटे पांच से गुणा करते हैं, और अगर, अगर हमें किलोमीटर से मीटर में जाना पड़े तब हम पांच बटे अठारह से गुणा करते हैं। ये हमने किया है। तो उसके लिए अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, देखिए एक सेकेंड, क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे क्या दिया गया आपके सामने, इसको हम वैसे ही कर लेते हैं कि आपका दो सौ मीटर दिया हुआ तो इसको किलोमीटर बनाने के लिए आपको हजार से डिवाइड कर देंगे, और ये आपका चौबीस दिया हुआ तो इसको हम क्या करेंगे, छत्तीस सौ से आपका गुणा कर देंगे, तभी ये जो सेकंड आपका घंटे में बन जाएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या करेंगे, ये कटा तो आपका कितना अठारह बटे पांच बना। बस यही इसका जो मेथड है जो एग्जाम में पूछा जाता है, इसको हम गुणा करना है। अब करोगे कैसे, छह तीन अठारह, छह चौके चौबीस हो जाएगा, चार पे कितना जाएगा पचास, और यहाँ पे कितना चार पे गया कितना पचास, और उसके बाद कितना जाएगा ये दस पे, यानी दस दिए कितना तीस आपका किलोमीटर पर और इसका जो है राइट आंसर बनेगा कौन सा, थर्टी टू क्वेश्चन का। I think clear होगा, बस आपको ये ध्यान रखना है मीटर से किलोमीटर में कैसे चेंज करते हैं, किलोमीटर से मीटर में कैसे चेंज करते हैं। बाकी आसानी क्वेश्चन था। इसके बाद नेक्स्ट इसके बाद नेक्स्ट आपका जो रहेगा आपका सब्जेक्ट एलिमेंट्री, इसका ऑप्शन नंबर ए बनेगा। 34 देखिए कि हरियाणा के भिवानी जिले से इस क्षेत्र से बड़ी संख्या में मुक्केबाज होने के कारण भारत का क्या बोला जाता है, तो मिनी क्यूबा बोला जाता है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर रहेगा, क्योंकि क्यूबा से भी जो आपके बॉक्सर निकलते हैं इसीलिए आपके हरियाणा के भिवानी को आपका क्या मिनी क्यूबा के नाम से जाना जाता है। भिवानी, भिवानी के बारे में हमने अभी पढ़ा किसकी, राजा नीम की पत्नी जो है उसकी नाम क्या, भानी के नाम पर जो इसका नाम रखा गया। इसके अलावा भिवानी से आपका किसका संबंध है, एक तो आपके बंसीलाल चौधरी बंसीलाल जो है उनका संबंध है बंसीलाल का गोलागढ़ से। और इसके अलावा और कौन से थे, दूसरे आपके बनारसी दास गुप्ता, बनारसी दास गुप्ता जो है, बनारसी दास गुप्ता जो है ये भी आपके हरियाणा के मुख्यमंत्री रहे हैं। कब, 1977 में जब दूसरी बार राष्ट्रपति शासन लगा। इनका भी संबंध कहां से, तो मानहेरू, मानहेरू भिवानी से इनका संबंध है, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा और कौन, तो आपके हुकुम सिंह जो है उनका भी संबंध भिवानी से था। ये कुछ एक राजनेता जो है जिनका भिवानी से संबंध था, ये आपको ध्यान भी रखना है। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे जो दिया गया आपको बताना है कि प्रश्न चिन्ह के स्थान पर जो है आपकी कौन सी संख्या आएगी, तो कौन सी आएगी यहाँ पे देखिए आपका पांच और तीन आठ और चार कितना बारह हो गया। इसके बाद आपका आठ और छह चौदह, और यहाँ पे इस तरह से नहीं बनेगा, इसका दूसरी तरह से देखते हैं। और छह और तीन नौ और आठ कितना सत्रह बन गया। इसके बाद आठ और पाँच तेरह और चार कितना सत्रह बना, सात और चार ग्यारह प्लस में आपका छह बनेगा तो भी सत्रह बनेगा। तो इसके अकॉर्डिंग कौन सा ऑप्शन नंबर डी जो है इसका वो राइट आंसर बनेगा। नेक्स्ट देखिए निम्न में से कौन सी जो है आयतन की इकाई है आपकी, कौन सी आयतन यानी वॉल्यूम आपकी क्या है, तो आपकी क्यूब में आपकी वॉल्यूम होती है, तो इसके अकॉर्डिंग कौन सा क्यूबिक मीटर जो है आपका ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है, या इसको हम ऐसे भी बोल सकते हैं, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। इसके बाद next which of the following आपकी कौन सी है, खुशीराम शर्मा की, कई बार क्वेश्चन आ चुका है, कौन सा युद्ध चरित्र है, गुरु गोविंद सिंह है, राणा निमंत्रण है, ये सूर सागर जो है किसकी, सूरदास की रचना है, ये क्वेश्चन कई बार आ चुका है। इसके बाद नेक्स्ट नेक्स्ट यहाँ पे जो 38 जो दिया गया सब्जेक्ट एलिमेंट्री क्वेश्चन है, ऑप्शन नंबर सी बनेगा, ये पहले भी क्वेश्चन आ चुका है। नेक्स्ट देखिए निम्न में से कौन जो है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया यानी एसआईआई जो इसको बोल सकते हैं, इसके प्राइवेट लिमिटेड के वर्तमान सीएमडी यहाँ पे पूछा गया, चीफ मैनेजिंग डायरेक्टर जो है वो कौन है, तो कौन होंगे, Cyrus Poonawalla, option number C इसका राइट आंसर रहेगा। इसके अलावा ये तो हो गए इसके सीएमडी। इसके अलावा अगर आप इसके सीईओ पूछ ले, ये जो है पीछे काफी चर्चा में रहे थे, अगर आप करंट अफेयर से थोड़े बहुत भी जुड़े हुए, कौन है, अदार पूनावाला, अदार पूनावाला जो है ये कौन, इसके सीईओ है अदार पूनावाला। ये जो है अभी भारत छोड़कर चले गए थे कुछ इनसिक्योरिटीज की वजह से, जो और जो आपके कोविड की वैक्सीन जो है किसके द्वारा, वैक्सीन जो है कोविड की वो भी इसी सीरम इंस्टीट्यूट के द्वारा बनाई जा रही थी, तो इसीलिए ये काफी चर्चा में भी रहे थे अदार पूनावाला, क्योंकि इन पे काफी प्रेशर था, कुछ इस तरह से न्यूज भी आई थी। तो कौन सा आपका सीईओ बनेंगे, कौन आपके सीरम इंस्टीट्यूट के सीईओ तो है अदार पूनावाला, लेकिन जो आपके सीएमडी पूछा गया वो कौन हो जाएंगे, साइरस पूनावाला, जिन्होंने इसकी स्थापना की थी। और स्थापना कब की थी, 1966 में की थी। ये तो आज आसानी से याद भी हो जाएगा, हरियाणा बना उसी टाइम जो इसकी स्थापना भी की गई थी।
हेडक्वार्टर कहाँ पे है तो पूना में, नाम से भी पता चला पूना वाला है तो यानी पूना में इनका हेडक्वार्टर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट जो यहाँ पे रहेगा इंदिरा गांधी विश्वविद्यालय आईजीयू जो कहाँ पे, ये रेवाड़ी मीरपुर में, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा। इसके बाद हाँ, और जो आपको डाउट था एक वो पश्चिमी जलवायु केंद्र वाला, उसका जो है एग्जैक्ट आंसर है, बिल्कुल उसमें कोई भी डाउट आपको नहीं रखना। कहाँ पे बावल जो है उसका राइट आंसर रहेगा, पश्चिमी का, पूर्वी का आपका करनाल है, पश्चिमी का बावल रहेगा, ये बिल्कुल एग्जैक्ट आंसर इसका रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट 41 जो रहेगा इसका आपका रिड्यूसर रहेगा, ऑप्शन नंबर सी। 42 देखिए आपको दिया गया कि long walk to the freedom, long walk to the freedom जो है ये किसकी बुक है तो किसकी रहेगी, नेल्सन मंडेला की, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे जो है इसका राइट आंसर रहेगा नेल्सन मंडेला। आपकी क्या है, आप भारत रत्न से सम्मानित किया गया है नेल्सन मंडेला को, तो ये आपको ध्यान रखना है कौन सा बनेगा, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर है। इसके अलावा और कौन सा यहाँ पे जो आंग सान सू की जो दिया हुआ ये कौन है, तो ये आपकी म्यांमार, म्यांमार जो कि आपका बर्मा जिसको बोला जाता था पहले, वहां की आपकी जो है स्टेट, स्टेट की आपकी जो मेन रहेगी, स्टेट की मेन आपकी कौन, आंग सान सू की रहेगी। और म्यांमार भी आपका काफी चर्चा में रहे क्योंकि यहाँ पे जो आपका कौन सा अभी मिलिट्री रूल चल रहा था, आपने सुना भी होगा मिलिट्री रूल है जो कि यहाँ पे सैनिकों ने शासन कर लिया था और ये जो सरकार जो उसको यहाँ पे खत्म कर दिया था, इस तरह की न्यूज आई थी। तो ये आपका कौन सा म्यांमार की रहेगी, कौन सा ऑप्शन नंबर डी जो यहाँ पे दिया गया आंग सान सू की। म्यांमार की जो आपकी राजधानी आपको ध्यान रखनी है कौन सी, नाए पाए ताई, आपकी ये आपकी जो है इसकी राजधानी रहेगी किसकी, म्यांमार की। बस आपको ये ध्यान रखना। और यही म्यांमार या बर्मा है जहां से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो हुई थी उसमें जो लास्ट आपके जो शासक हुआ करते थे मुगल शासक कौन है, बहादुर शाह जफर सेकंड जो है, जिसको म्यांमार या बर्मा की जेल में जाकर वहां पे बंद किया था, वहीं पे इनकी मृत्यु हो गई थी। तो वो यही म्यांमार या बर्मा रहेगा। तो राइट आंसर बनेगा कौन सा, option number A Nelson Mandela. इसके बाद नेक्स्ट आपका जो रहेगा 43 यहाँ पे जो दिया गया ये सब्जेक्ट एलिमेंट है, इसका कौन सा आपका ऑप्शन नंबर ए बनेगा, फ्लोट। और हाँ, ये जो आपका लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम जो है ये क्या है, ये आपकी बायोग्राफी रहेगी। बायोग्राफी है किसकी, नेल्सन मंडेला की। और नेल्सन मंडेला कौन थे, तो साउथ, साउथ अफ्रीका के कौन प्रेसिडेंट रहे हैं, कौन, नेल्सन मंडेला। बस आपको ध्यान रखना है, ये आपकी लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम किसकी है, आपकी बायोग्राफी है नेल्सन मंडेला की। इसके बाद नेक्स्ट 43 हमारा हो गया। 44 देखिए, हरियाणा के आपके पश्चिमी गढ़वाल में किस नदी का उद्गम स्थल हर की दून जो है ग्लेशियर से माना जाता है, कौन सा आपका सरस्वती नदी, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा। और यही जो है एचएसएससी ने राइट आंसर माना है, जो कि आपका कहाँ पे ये उत्तराखंड में पड़ता है। और यहीं से जो आपकी कौन सी यमुना नदी भी यहाँ से निकलती है, यमुना नदी। और यमुना नदी वैसे एग्जैक्ट अगर बोले तो टून्स के नाम से आपकी नदी निकलती है, जो कि आपकी यमुना की सहायक या ट्रिब्यूटरी नदी बोल सकते हैं। और जो आपकी यहाँ से हर की दून से कौन सी, एक यमुना और आपकी एक सरस्वती, दोनों की दोनों पैरेलल निकलती है और आगे जाकर ये चेंज हो जाती है। ये क्वेश्चन हमने पहले भी डिस्कस किया था, तो राइट आंसर बनेगा कौन सा, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट देखिए, एक व्यक्ति जो है 10 दिनों में एक कार्य को 5/8 दिन में पूरा करता है और इस का, इस दर से कार्य को पूरा करने में उसे कितने दिन लगेंगे। अब देखिए यहाँ पे जो क्वेश्चन दिया गया, मैंने आपको पहले भी बताया था, क्वेश्चन जब भी आपके सामने आए एचएसएससी का, आपको इंग्लिश की स्टेटमेंट जरूर पढ़नी है उसके सामने। अब यहाँ पे देखिए गलती क्या कर रखी है, गलती यह कि इसने यहाँ पे दे दिया कि इस दर पर कार्य को पूरा करने में उसे कितने दिन लगेंगे, और यहाँ पे देखिए How many more days यहाँ पे लगेंगे जो आपको कार्य को फिनिश करने में। देखिए दोनों में यहाँ पे फर्क दिया हुआ है। यहाँ पे इसने लिखा है कि उस कार्य को पूरा करने में कितना टाइम लगेगा, उसके अकॉर्डिंग कौन सा, देखिए उसने क्या किया यहाँ पे, यहाँ पे करते हैं इसको, तो उसने क्या किया, जो पांच बटा आठ जो कार्य है उसमें पांच काम जो करने में उसको दस दिन लगे हैं, यानी एक काम को करने में दो दिन, आठ काम करेगा तो कितने दिन लगेंगे उसको सोलह दिन लगेंगे। तो इस अकॉर्डिंग जो यहाँ पे दिया हुआ है कि इस दर से कार्य को पूरा करने में उसे कितने दिन लगेंगे, तो इस अकॉर्डिंग सोलह आना चाहिए, जो कि ऑप्शन में है नहीं। लेकिन यहाँ पे क्या कहा कि इस, इस दर से कार्य को पूरा करने में उसे और कितने दिन लगेंगे, यानी बचे हुए काम को करने में कितने दिन लगेंगे, ये यहाँ पे एग्जैक्ट जो है इसकी स्टेटमेंट बनती है। तो उस अकॉर्डिंग कितना आठ जो है इसने करी, आठ टोटल था, इसमें से पांच कर दिया, कितना बचा, तीन काम बचा, और एक काम दो दिन में करता है तो कितना छह दिन जो है वो इसका राइट आंसर बनेगा। कौन सा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे जो कि फोर्टी फाइव का राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट फोर्टी सिक्स दिया गया कि आपका विश्व मानवतावादी दिवस जो वो कब मनाया जाता है, तो कब यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए उन्नीस अगस्त जो है इसका राइट आंसर रहेगा। बंगाल में एशियाटिक सोसाइटी जो है इसकी स्थापना कब हुई, तो कब सत्रह सौ चौरासी में, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। विलियम जोन्स ने जो है, विलियम, विलियम डब्ल्यू वाला विलियम जो है, विलियम जोन्स ने जो है इसकी स्थापना की थी सत्रह सौ चौरासी में बंगाल में एशियाटिक सोसाइटी की। इसके बाद नेक्स्ट आपका जो फोर्टी यहाँ पे एट क्वेश्चन जो रहेगा इसका बनेगा ऑप्शन नंबर बी। यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप आइसोमेरिज्म जो है आपके सामने ये दिया गया, ये आपका क्या शो करता है, तो ऑप्शन नंबर बी जो इसका राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट द्वितीय गोलमेज सम्मेलन जो आपका हुआ था नाइनटीन थर्टी वन में, इसमें पंजाब से किसको अलग किया गया, तो किसको किया गया, अंबाला को किया गया। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर रहेगा, अंबाला को। ये जो है आपका बिल्कुल एग्जैक्ट आंसर है, इसका प्रूफ भी आपके साथ शेयर कर दिया जाएगा टेलीग्राम पे, वहां पर जाकर जो आप इसको पढ़ सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट फिफ्टी जो दिया गया, फिफ्टी का बनेगा आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे। इसके बाद फिफ्टी वन आपको बताना है कि यहाँ पे क्या आएगा, देख क्या आएगा, देखिए पांच और चार और एक पांच और पांच कितना दस, इसी तरह से नौ और एक दस और सात सत्रह, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे। अब नेक्स्ट देखिए फिफ्टी टू जो दिया गया है, हरियाणा में जो है सीएनजी बस सेवा को किस कौन सा नाम दिया गया। देखिए आपके हरियाणा में रोडवेज की कितनी चार टाइप की बसें चलती है, चार कौन कौन सी है, एक तो आपकी हरियाणा उदय है, एक आपकी कौन सी हरियाणा गौरव है, एक आपकी हरियाणा सारथी है, और चौथी कौन सी उड़ान की। एक बार इसको कट करते हैं और आपको मैं बताता हूँ कौन सी हरियाणा शक्ति। तो ये चार जो है आपकी चार टाइप की रोडवेज बसें चलती है हरियाणा में। तो अब इनके चारों के बारे में देखिए, जो हरियाणा उदय जो दिया गया ये आपकी कौन सी, ये आपकी सीएनजी से चलने वाली बस है। दूसरा आपका कौन सा हरियाणा गौरव जो दिया गया ये आपकी कौन सी रहेगी, तो ये आपकी आम आदमी की खास बस, आम आदमी की खास बस, ये आपने सुना भी होगा, आम आदमी की खास बस जो वो कौन सी रहेगी, तो गौरव रहेगी, आम आदमी की खास बस। इसके अलावा हरियाणा शक्ति जो रहेगी ये कौन सी है, तो आपकी नेशनल हाईवे पर सबसे तेज चलने वाली आपकी कौन सी, सबसे तेज चलने वाली आपकी कौन सी रहेगी, हरियाणा शक्ति। इसके अलावा हरियाणा सारथी जो दी हुई है ये आपकी एसी की बस रहेगी। तो ये नॉर्मली जो आपकी चार बसें चलती है हरियाणा में। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन पूछा गया आपका सीएनजी बस सेवा कौन सी रहेगी, तो Haryana Uday option number A जो है इसका वो राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट फिफ्टी थ्री जो यहाँ पे दिया गया इसमें बनेगा आपका The dash is a part of disk that remain free after the boot sector to F A T and the root folder have been created. आपका क्या दिया गया, डिस्क का वह भाग जो बूट सेक्टर एफ ए टी और रूट फोल्डर के बनाए जाने के बाद मुक्त रहता है, तो इसका कौन सा आपका डाटा एरिया रहेगा, ऑप्शन नंबर सी जो है इसका राइट आंसर दिया गया। ये देखिए, ये जो मैंने आपको आंसर बताई ये एचएसएससी के ऑफिशियल आंसर की में है। अगर क्योंकि कंप्यूटर के ऐसे क्वेश्चन है जो कहीं पे भी नहीं मिले, किसी भी बुक में नहीं है, इस तरह के क्वेश्चन यहाँ पे पूछे गए हैं, तो इसके बारे में अगर किसी तरह का कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके बता देना, या टेलीग्राम पर जो इसका अगर आपके पास क्वेश्चन का प्रूफ मिले तो आप शेयर भी कर देना। इसके बाद नेक्स्ट 54 का आपका कौन सा ऑप्शन नंबर ए बनेगा, सब्जेक्ट एलिमेंट्री है। उसके बाद 55 the book composed by the यहाँ पे मोंटेस्क्यू के द्वारा रचित बुक कौन सी है, तो कौन सी रहेगी, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे the spirit of the laws, option number B इसका राइट आंसर है, मोंटेस्क्यू के द्वारा रचित बुक रहेगी। इसके बाद 56 गैल्वेनाइजेशन जो है आपका गैल्वेनाइज गैल्वेनाइज्ड आयरन जो है पाइप पर कौन सी कोटिंग चढ़ाई जाती है, तो ये हमने साइंस की क्लास हमने जब की थी इसमें हमने डिस्कस किया था, गैल्वेनाइजेशन एक प्रोसेस होता है जिसमें स्टील या आयरन की पाइप के ऊपर क्या है जिंक की कोटिंग चढ़ाई जाती है, तो कौन सा ऑप्शन नंबर ए जो है इसका वो राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, the dash is a relatively new bus found on all modem machine, तो कौन सी यूएसबी, यूएसबी की फुल फॉर्म भी आपको ध्यान होनी चाहिए, कौन सी यूनिवर्सल सीरियल बस जो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे। इसके बाद नेक्स्ट 58 जो रहेगा इसका आपका राइट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे। 59 देखिए, हरियाणा का इतिहास जो है किसके द्वारा लिखा गया, पंडित श्री राम शर्मा के द्वारा, ऑप्शन नंबर बी जो है यहाँ पे वो राइट आंसर रहेगा। इसके अलावा इनकी एक पत्रिका भी है, कौन सी, तो हरियाणा तिलक। हरियाणा तिलक जो है पत्रिका किसकी है, तो हरियाणा तिलक पत्रिका भी पंडित श्री राम शर्मा की है, और ये कब निकाली गई थी, तो 1923 में जो है इसका प्रकाशन किया गया था हरियाणा तिलक का 1923 में, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। और इनका संबंध कहाँ से है, तो इनका संबंध कहाँ से, झज्जर से रहेगा पंडित श्री राम शर्मा का। इसके अलावा पंडित नेकीराम शर्मा हरियाणा केसरी के नाम से इनको जाना जाता है पंडित श्री राम शर्मा को, ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा इन्होंने कौन सी संदेश पत्रिका जो है वो निकाली थी, संदेश पत्रिका जो कि पंडित नेकीराम शर्मा ने। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट आपके सामने जो रहेगा यहाँ पे साठवां क्वेश्चन आपको ये बताना है कि देखिए इस तरह क्वेश्चन में क्या करना है, आप सीधा आइए यहाँ पे लास्ट में कि पूछा क्या गया, पूछा गया फाइन का कोड बताना है, फाइन। अब देखिए फाइन किस में है, तो आपका सबसे लास्ट वाले में यहाँ पे फाइन दिया गया है, और, और उसके अलावा कहाँ पे है, तो इसके अलावा ट्रैफिक, ट्रैफिक किस में है, तो ट्रैफिक आपका इसमें है। इसके अलावा इज कहाँ पे है, तो इज भी आपका इसमें है। तो यानी ये इनमें से एक वर्ड ऐसा होगा जो इसमें नहीं होगा और वही हमारा राइट आंसर है। तो कौन सा, जी ए जो दिया हुआ ये यहाँ पे नहीं है, आर यू जो दिया गया वो यहाँ पे है, इसके अलावा डी ओ दिया हुआ यानी कौन सा जी जी ए, हाँ बिल्कुल ये आपका ऑप्शन ए जो है ये राइट आंसर बनेगा सिक्सटी क्वेश्चन का। I think clear होगा ये वाला क्वेश्चन। इसके बाद नेक्स्ट सिक्सटी वन जो दिया गया कि which one of the following is not the power of high court in India, ये क्वेश्चन भी पहले पूछा जा चुका है। तो इसका आपका 61 का जो राइट आंसर बनेगा कौन सा ऑप्शन नंबर सी, इसके फैसले जो है सभी अदालतों पर बाध्यकारी है, यानी its decision are binding on the all courts. तो ये आपका ऑप्शन नंबर सी जो है इसका वो राइट आंसर रहेगा, जो कि इसका अधिकार नहीं है ये पूछा गया है। तो आपका बाकी तीनों इसके अधिकार है और ये जो आपके इसके, इसके अधिकार नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर रहेगा, जो कि क्वेश्चन नंबर 61 का रहेगा। इसके बाद राजा नाहर सिंह जो हरियाणा के किस ज़िले के अंतिम शासक थे तो कहाँ के? वल्लभगढ़ के। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा, इनमें से कोई नहीं। बाकी अंबाला, हिसार और महेंद्रगढ़ के नहीं थे तो कहाँ के? वल्लभगढ़ के थे। तो वल्लभगढ़ के अकॉर्डिंग कौन सा हमारा ऑप्शन नंबर डी जो इसका वो राइट आंसर बनेगा। इसके बाद नेक्स्ट 63 जो दिया गया इसमें पूछा गया कि आपका 120 डिग्री तक के उच्च तापमान के पानी की आपूर्ति के लिए कौन सी पाइप, तो सी पी वी सी आपका रहेगा ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे, ये सब्जेक्ट एलिमेंट्री क्वेश्चन रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे जो 64 दिया गया इसमें क्या ऑप्शन नंबर बी बनेगा। 65 देखिए, स्वतंत्रता संग्राम के संबंध में हरियाणा के पलवल रेलवे स्टेशन का ऐतिहासिक महत्व है, क्यों है? क्यों है? क्योंकि यहाँ से पलवल से आपको पता है महात्मा गांधी जब हरियाणा में आए थे तब इनको गिरफ्तार किया गया था पलवल से सबसे पहले कब? 10 अप्रैल 1919 को, 10 अप्रैल 1919 को जो है पलवल से गिरफ्तारी की गई थी। तो इसलिए कौन सा बनेगा? ऑप्शन नंबर सी बनेगा, महात्मा गांधी पहली बार जो स्टेशन से गिरफ्तार किया गया था। तो पहली बार यहाँ से, दूसरी बार कब? तो आपका तीस जुलाई को, तीस जुलाई उन्नीस सौ उन्नीस को कहाँ से? हिसार से गिरफ्तार किया गया था। ये दोनों आपको ध्यान रखने हैं, एग्जैक्ट डेट भी इनको ध्यान रखनी है, दस अप्रैल को आपका पलवल से और तीस जुलाई को आपका हिसार से। इसके बाद नेक्स्ट एक राशि जो आपकी उधार ली गई है और आठ सौ बयासी की दो वार्षिक किस्तों में पांच प्रतिशत की दर से वापसी ली जाती है। तो इसका बिल्कुल हम आपका ये चैप्टर हम करेंगे कंप्लीट, ताकि आपके जो सारे के सारे डाउट क्लियर हो जाए। ऑप्शन नंबर सी जो इसका वो राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट आपका एक पानी की टंकी, ये जो 67 का आपका राइट आंसर कौन सा बनेगा? ऑप्शन नंबर ए बनेगा यहाँ पे। इसके बाद पंच सिद्धांतिका किसके द्वारा लिखी गई है? तो किसके द्वारा? ब्राह्मवीर के द्वारा। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे जो रहेगा 1948 में जो है पंजाबी सूबे की मांग पहली बार किसने उठाई थी? तो किसने? तारा सिंह ने उठाई थी, मास्टर तारा सिंह ने। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे जो है इसका राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे जो रहेगा आपके सामने सेवेंटी का बनेगा कौन सा? Option number A seventy one. देखिए कांशीराम जो है सैन फ्रांसिस्को में एक डैश के निर्माता थे, तो किस किस पार्टी के से जुड़े हुए थे कांशीराम? ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका है। तो किस पार्टी से? तो ये गदर पार्टी से जुड़े हुए थे। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे जो है वो राइट आंसर रहेगा। गदर पार्टी कब इसकी स्थापना हुई? तो उन्नीस सौ तेरह में सैन फ्रांसिस्को में इसकी स्थापना की गई। किसके द्वारा? लाला हरदयाल और सोहन सिंह भाकना के द्वारा। साथ में और भी क्रांतिकारी नेता थे, उन्होंने मिलकर जो है गदर पार्टी की स्थापना की थी। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा और इसी से जुड़े हुए थे कांसी राम। तो ये आपको ध्यान रखना। इसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे जो 72 रहेगा इसका बनेगा ऑप्शन नंबर बी। 73 जो दिया गया है 1923 में जमींदार लीग जो है इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई? तो किसके द्वारा? सर छोटू राम के द्वारा। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर है। और किसने की? तो 1923 में जमींदार लीग की स्थापना सर छोटू राम और फजली हुसैन, फजली हुसैन ने मिलकर जो है जमींदार जमींदार लीग जो है इसकी जमींदार लीग की स्थापना की थी 1923 में। इसके अलावा इन्होंने जो है एक जाट गजट समाचार पत्र निकाला था, तो कब? 1916 में जाट गजट निकाला था। जाट गजट निकाला था किस भाषा में? उर्दू भाषा में निकाला था। कहाँ से? रोहतक से प्रकाशन किया था। तो ये भी नोट कर सकते हैं इसको, ये एग्जाम में क्वेश्चन आ चुका है। इसके बाद इन्होंने जो है उन्नीस सौ सैंतीस में आपके मार्केटिंग बोर्ड जो है उसकी, सॉरी उन्नीस सौ अड़तीस में इन्होंने जो है मार्केटिंग बोर्ड जो है उसकी स्थापना की थी। मार्केटिंग बोर्ड की इन्होंने स्थापना की थी किसने? सर छोटू राम ने। तो ये सारी चीजें आप ध्यान रखोगे। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, बाकी सर छोटू राम से काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। जैसे हमने नॉर्मल तो कर ही लिया, संबंध कहाँ से है? तो आपके रोहतक के गढ़ी सांपला, जिसका नया नाम छोटू राम नगर कर दिया गया है। यूनिवर्सिटी कहाँ पे है? तो मुरथल सोनीपत में इनकी यूनिवर्सिटी है। और इसके अलावा पावर प्लांट आपका कहाँ पे रहेगा? यमुनानगर में रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट देखिए 74 जो रहेगा ऑप्शन नंबर बी बनेगा। 75 पीवीसी पाइप का किसका ऑप्शन नंबर डी, इसका ऑल ऑफ द अबव बनेगा। इसके बाद नेक्स्ट 24 अक्टूबर 2015 को हरियाणा सरकार ने संस्कृत विश्वविद्यालय शुरू करने की घोषणा की। कहाँ पे? मुंदरी गांव कैथल, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर। ये भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। इसके बाद 77, 77 दिया गया कि एच डी पी ई जो है किसके लिए स्टैंड है, तो हाई डेंसिटी पॉलीएथिलीन जो है इसका ऑप्शन नंबर कौन सा, पॉलीथीन, सॉरी पॉलीएथिलीन जी है वो बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर ए जो है इसका राइट आंसर बनेगा 77 का। इसके बाद मैट्रिक प्रणाली जो है इसमें एक इंच जो है कितने एम एम के बराबर होता है, तो कितने 25 पॉइंट यहाँ पे 25.4 एम एम जो है इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे। तो 78 का बनेगा ऑप्शन नंबर बी 25.4 एम एम एक इंच के बराबर है। और ये जो आपके डाटा है ये आपके ग्राम सचिव पटवारी का एग्जाम है उसके लिए काफी इंपॉर्टेंट है, हो सकता है वहां पे जो है यहाँ से डायरेक्ट क्वेश्चन आ जाए। अब देखिए रक्त के आपका द्रव भाग जो आपका लिक्विड पार्ट जो है फ्लूइड पार्ट जो होता है उसको क्या बोलता बोला जाता है, प्लाज्मा बोला जाता है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर है। ब्लड, ब्लड जो है वो आपका किससे मिलकर बना होता है, तो एक आपका प्लाज्मा से मिलकर बना होता है, दूसरा आपकी कौन सी ब्लड सेल से मिलकर बना होता है। तो यहाँ पे प्लाज्मा का जो कितना रेशियो है तो लगभग 55% से 60% बोला जा सकता है। तो आपका कौन सा प्लाज्मा करेगा। इसके अलावा आपका यहाँ पे ये कितना, तो 40 से लेकर 45% आपका किसका ब्लड सेल का रहेगा। तो प्लाज्मा कौन सा है, तो आपका मेजर पार्ट किसका हो जाएगा प्लाज्मा का, जो कि यहाँ पे द्रव पार्ट दिया गया है, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। और यही ब्लड सेल में आपकी कौन सी, एक आपकी आरबीसी होती है, एक आपकी डब्ल्यूबीसी होती है, एक आपकी प्लेटलेट्स होती है, वो आपकी ब्लड सेल्स या ब्लड कार्पल्स जो बोला जाता है उसी का आपका पार्ट रहेगा, जो कि आपकी ये दी हुई है डब्ल्यूबीसी, आरबीसी और तीसरी प्लेटलेट आ जाएगी। इसके बाद नेक्स्ट 80 दिया गया कि हरियाणा में डैश में मोर चिकारा प्रजनन केंद्र Jhabua Rewari, option number D यहाँ पे। नेक्स्ट देखिए मैट्रिक प्रणाली में एक मीटर जो है डैश इंच के बराबर होता है। यहाँ पे मैट्रिक प्रणाली में कौन सा आपका यहाँ पे दिया गया एक मीटर जो है कितने इंच के, तो 39.37 इंच के, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे राइट आंसर रहेगा। इसके बाद नेक्स्ट आपको जो 82 में राइट आंसर देख लीजिए आप कौन सा ऑप्शन नंबर बी बनेगा। इसके बाद देखिए आपका हिंदी और इंग्लिश के क्वेश्चन। देखिए लगभग पीडीएफ जो अवेलेबल हो चुकी है, कुछ एक यूं मान के चलें कि अगर 2 अगस्त से लेकर हम बात करें 20 अगस्त तक की, तो मैक्सिमम आपके पास पीडीएफ जो है लगभग 70% पीडीएफ अवेलेबल है और बाकी 30% अभी तक हमारे पास नहीं पहुंची है। अभी हर रोज जो है धीरे धीरे पीडीएफ आ रही है और उसके साथ ही जो है हर रोज पीडीएफ भी टेलीग्राम पे अवेलेबल करवाई जा रही है। और कुछ एक बच्चे ये बोल रहे थे कि जो इसकी साथ में आंसर की जो है वो मैच कराई जाए, यानी आंसर जो वो साथ में लगवाए जाए। तो देखिए आंसर साथ में लगवाने के लिए थोड़ा टाइम लगेगा, क्योंकि पहले क्या है आपकी पीडीएफ अवेलेबल होगी जो बिना आंसर के, बिना मार्क के, बिना आंसर के, क्योंकि काफी सारे बच्चे ऐसे हैं जो रिवीजन करते हैं इन टेस्ट से, इनका प्रिंट आउट निकलवाएंगे और उसका रिवीजन करेंगे कि उनको कितने क्वेश्चन आते हैं। तो उनके लिए जो आपका बेनिफिट किसमें रहेगा कि आंसर मार्क ना हो, और जिन बच्चों को आंसर चाहिए तो उनको थोड़ा वेट करना पड़ेगा, उनके लिए भी आंसर मार्क करके जो दोबारा से अपलोड भी की जाएगी। तो I think ये चीजें क्लियर होगी। और बाकी कहाँ पे पीडीएफ सारी की सारी Ours Education के टेलीग्राम चैनल पे अवेलेबल है, आप जाकर वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद देखिए इंग्लिश और हिंदी दी हुई है, do not get disturbed by those kind of rumours. तो इसमें कौन सा बनेगा, तो यहाँ पे आपका राइट आंसर दोज की जगह पे क्या आएगा, यहाँ पे दैट आना चाहिए। तो इसके अकॉर्डिंग कौन सा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे जो है वो राइट आंसर है, इसमें आपका एरर है। इसके बाद नेक्स्ट दिया गया कि such was his pronunciation as I could not understand him, तो इसमें आपका कौन सा एज यहाँ पे जो दिया गया इसकी जगह पे कौन सा दैट आना चाहिए, तो इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे भी कौन सा ऑप्शन नंबर सी में एरर है। इसके बाद next dash you do not work you can not succeed, यानी इफ यहाँ पे आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। इसके बाद नेक्स्ट 86 दिया गया कि आपका रिप्रीहेंसिबल आपका इसका क्या एंटोनियम बताया गया, तो इसका मतलब आपका क्या बनता है, तो इसका मतलब आपका बनता है या तो खराब हो या इसका मतलब निंदनीय हो, निंदनीय खराब या निंदनीय जिसकी निंदा की जाए वो आपका इसका मतलब बनता है। तो इसका अपोजिट कौन सा बनेगा, तो आपका सराहनीय है, जो सराहनीय हो जिसकी प्रशंसा की जाए, प्रशंसा के योग्य हो, तो कौन सा आपका कमेंडेबल ऑप्शन नंबर ए यहाँ पे इसका राइट आंसर रहेगा 86 का। इसके बाद नेक्स्ट चाचा शब्द जो है इसका बहुवचन क्या हो जाएगा, तो चाचा का ना चाचे बनता ना चाचो बनता, इसका बनता चाचा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे। इसके चार चाचा है, इसके दस चाचा है, इसके एक चाचा है। आप यूज करके देख सकते हैं ये चीज सेंटेंस में। मना प्लस हर जो है इससे क्या बनता है आपका मनोहर बनेगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे इसका राइट आंसर रहेगा। उन्नति जो दिया हुआ इसका विलोम शब्द क्या बनेगा, अवनति, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर। और यहाँ पे लास्ट जो 90 क्वेश्चन डैश विशेषण जो है तीसरी अवस्था है, तो पहली आपकी कौन सी है तो मूलावस्था है, दूसरी आपकी कौन सी है उत्तरावस्था है, तीसरी आपकी कौन सी उत्तमावस्था आ जाएगी, ऑप्शन नंबर सी जो इसका वो राइट आंसर रहेगा। यहाँ पे तीसरी अवस्था जो है पूछी गई है तो कौन सा उत्तमावस्था आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है। आई थिंक क्लियर होगा आपको ये सब। और बाकी जो है जल्दी जैसे जैसे पेपर अवेलेबल हो रहे हैं आपको सभी के सॉल्यूशन करवाए जा रहे हैं। इसके अलावा सब्जेक्ट वाइज जो है वो भी अलग से करवाए जा रहे हैं। और haryana gk की जो है उसमें थोड़ा सा क्या है काफ़ी बड़ी क्लासेज हो रही है, क्योंकि haryana gk के काफ़ी सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जिनमें बहुत सारे डाउट आ रहे हैं। काफ़ी इस बार जो है अभी जो आपके चौदह दो हज़ार उन्नीस के और एक दो हज़ार बीस के जो पेपर हुए इनमें काफ़ी सारे नए क्वेश्चन देखने को मिले हैं यहाँ पे, जो आपको किसी भी बुक में नहीं मिलेंगे। लगभग जो है आपका विकी सॉरी गूगल से उठाए हुए प्रश्न आपको मिलेंगे, जो कि उनके आंसर कहाँ पे सिर्फ गूगल पे मिलेंगे और आपको किसी भी बुक में नहीं मिलेंगे। और उनके आंसर प्रोवाइड करवाना मेरा काम है, आपका काम है बस पढ़ना, पढ़ते जाएं और सारे के सारे सॉल्यूशन आपको यहाँ पे करवाए जाएंगे। आई थिंक क्लास आपको अच्छी लगी होगी। इस क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, पढ़ते रहें। जय हिंद, जय भारत।